Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.8 से क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। The diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of the earth. Moon का डायमीटर अर्थ के डायमीटर से अप्रोक्सीमेटली वन फोर्थ है, यानी कि एक चौथाई है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे अगर अर्थ का डायमीटर 100 मीटर माने तो इसका वन फोर्थ हो जाएगा, यानी कि सिर्फ 25 मीटर। ये रिलेशन इनके डायमीटर का दिया हुआ है। What fraction of the volume of the earth is the volume of the moon. तो अर्थ के वॉल्यूम का फ्रैक्शन, कितना फ्रैक्शन वॉल्यूम ऑफ मून के बराबर होगा। फ्रैक्शन से मतलब ये है, फ्रैक्शन का मतलब हो गया पार्ट, यानी कि टुकड़ा। फॉर एग्जाम्पल अगर अर्थ का वॉल्यूम हम 100 मान के चलते हैं और मून का वॉल्यूम हो गया 10, तो 10 अपॉन हंड्रेड ये इसका फ्रैक्शन हो गया, यानी कि 1 अपॉन टेन, यानी जो मून है वो अर्थ का 1 अपॉन टेन है। मून अगर एक हिस्सा है तो अर्थ 10 टाइम्स है इससे। तो ये फ्रैक्शन जो है ये आपसे पूछा है और वॉल्यूम का फ्रैक्शन पूछा है, तो हमें इनका वॉल्यूम निकालना होगा। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले जो हमें ये डायमीटर्स दे रखे हैं ना, इनका जो रिलेशन है इसी से क्वेश्चन की शुरुआत होगी। हमें दे रखा है कि मून का डायमीटर अर्थ के डायमीटर से वन फोर्थ है, तो हम अर्थ के डायमीटर को लेट कर लेंगे। तो let diameter of earth is equal to, ये मैंने बड़े डी से डिनोट कर लिया। अब अर्थ का डायमीटर जब डी हो गया और मून का डायमीटर इसका वन फोर्थ है, तो इस डी का वन फोर्थ जब करेंगे तो वो मून का डायमीटर हो जाएगा। Then diameter of moon ये हो जाएगा D by four, one fourth कर दिया ना मैंने इसका, ठीक है। अब हमें इनका वॉल्यूम निकालना है। अब वॉल्यूम निकालने के लिए हमारे पास होना चाहिए रेडियस, क्योंकि वॉल्यूम के फॉर्मूले में रेडियस लगता है। तो ये जो हमारे डायमीटर्स आए हैं ना, इनका हाफ हाफ करके मैं रेडियस बना लूंगा। तो देयरफॉर अर्थ का डायमीटर डी है, इसका रेडियस हो जाएगा डी बाय टू, इसका हाफ कर दिया मैंने। मून का डायमीटर डी बाय फोर है, तो देयरफॉर इसका रेडियस हो जाएगा डी बाय फोर का हाफ, तो इसे मुझे हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये वैल्यू आ जाएगी डी बाई एट। अब आप यहां ध्यान देना, मैंने अर्थ के लिए बड़े आर से डिनोट किया है और मून को मैंने छोटे आर से डिनोट किया है, क्योंकि अर्थ मेरी बड़ी है, मून मेरा छोटा है, तो इसलिए मैंने बड़े छोटे आर का यहां पे यूज किया है। अब हमें निकालना है इनके वॉल्यूम का फ्रैक्शन। तो वॉल्यूम का फ्रैक्शन निकालने के लिए मैं मून को ऊपर रख लूंगा, volume of moon upon volume of earth. तो volume of moon अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ। अब मून और अर्थ ये दोनों के दोनों स्फेरिकल शेप के हैं, स्फेरिकल हैं, तो स्फेयर का फॉर्मूला इसमें लगेगा वॉल्यूम का, ये होता है four upon three pi R का क्यूब। तो पहले तो मैं फॉर्मूला लिख लेता हूँ, फोर अपॉन थ्री पाई, और मून है ना, तो यहाँ मैं छोटा आर यूज करूंगा, पाई छोटे आर का क्यूब। ऐसे ही अर्थ के लिए फोर अपॉन थ्री पाई का पाई, ये अर्थ का रेडियस मैंने बड़े आर से डिनोट किया है, तो यहाँ मैं बड़े आर का क्यूब लिखूंगा। अब यहाँ पे मुझे ऊपर नीचे ना वैल्यूज कटती हुई दिखाई दे रही हैं, तो यहीं पे पहले सॉल्व कर लेता हूँ। Four upon three, four upon three से कट गया, पाई पाई से कट गया, ऊपर बचे हैं आर क्यूब अपॉन में आर क्यूब, इनकी वैल्यू भर लेते हैं यहाँ से। तो ये स्मॉल are का क्यूब है और स्मॉल are है मेरा डी अपॉन एट, तो न्यूमरेटर में आएगा बड़ा डी अपॉन एट का क्यूब, न्यूमरेटर में ये आ गया। डिनोमिनेटर में नीचे बड़े आर का क्यूब है, बड़ा आर है डी अपॉन टू, तो ये हो गया डी अपॉन टू का क्यूब। अब जब भी आपकी वैल्यूज फ्रैक्शन में होती है, देखिए ये फ्रैक्शन में है ना, ये न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है, ये फ्रैक्शन में है और ऊपर भी जो है ना फ्रैक्शनल नंबर्स ही लिखे हुए हैं। तो जब भी आपके फ्रैक्शंस का डिवीजन होता है तो उसका रूल ये होता है कि आगे वाला यानी कि ऊपर वाला फ्रैक्शन तो आपका एज it is लिख दिया जाता है, डी अपॉन एट ये क्यूब एज it is लिखा जाएगा, और जो नीचे वाला फ्रैक्शन है ये इन्वर्स हो जाएगा और इनके बीच में मल्टीप्लाई का साइन हो जाएगा। इन्वर्स से मतलब है नीचे की वैल्यू ऊपर और ऊपर की वैल्यू नीचे, तो ये डी बाय टू है ना, ये टू बाय डी हो जाएगा और इसका क्यूब। तो जब भी ऐसे डिवाइड में होते हैं फ्रैक्शंस तो पहला फ्रैक्शन एज it is लिख दिया जाता है और दूसरा फ्रैक्शन इन्वर्स हो जाता है और उनके बीच में मल्टीप्लाई लग जाता है। अब इस वैल्यू को मैं सॉल्व कर लेता हूं। यहां पे डी बाई एट का क्यूब है तो डी बाई एट को मैं तीन बार मल्टीप्लाई कर लूंगा और इसके बाद टू बाई डी का क्यूब है तो इस टू बाई डी को भी मैं तीन बार मल्टीप्लाई कर लूंगा। अब इसे सॉल्व करते हैं। एक डी से एक डी कट गया, दूसरे से दूसरा कट गया, तीसरे से तीसरा कट गया। यहां पे टू वन ज़ा टू हो गया, टू फोर ज़ा एट हो गया, टू वन ज़ा टू हो गया, टू फोर ज़ा एट हो गया, टू वन ज़ा टू हो गया और टू फोर ज़ा एट हो गया। ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई सिर्फ वन ही है तो वन वन ये सारा मिलके वन ही हो गया। नीचे फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर हो गया। तो ये जो वैल्यू सारी आ रही है, यहां से हम चले और चलते चलते वन अपॉन सिक्सटी फोर आ गया। मैं एक बार फिर से कॉपी कर देता हूं। ये वॉल्यूम ऑफ मून चल रहा है मेरा ऊपर और नीचे जो वैल्यू है ये वॉल्यूम ऑफ अर्थ चल रही है।
तो इनका जो फ्रैक्शन आया वो वन अपॉन सिक्सटी फोर आया। मुझे निकालना है कि मून का जो वॉल्यूम है वो अर्थ के वॉल्यूम का कितना पार्ट है, कितना फ्रैक्शन है। तो एक बार फिर से मैं इसे लिख देता हूं, वॉल्यूम ऑफ मून अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ बराबर आया है वन अपॉन सिक्सटी फोर। मुझे वॉल्यूम ऑफ मून चाहिए तो वॉल्यूम ऑफ मून को मैं अकेला रख लूंगा यहां पे। अब वॉल्यूम ऑफ मून मुझे पता करना है वॉल्यूम ऑफ अर्थ की फॉर्म में, तो वन अपॉन सिक्सटी फोर तो यहीं पे रहेगा, और ये जो वॉल्यूम ऑफ अर्थ यहां पे डिनोमिनेटर में है ना, ये इधर जाके ऊपर चली जाएगी न्यूमरेटर में, वॉल्यूम ऑफ अर्थ। अब इससे साफ-साफ मेरा जो वॉल्यूम ऑफ मून है वो वॉल्यूम ऑफ अर्थ की फॉर्म में आ गया, यानी volume of earth is equal to one sixty one upon sixty four of volume of earth. इससे ये पता चल रहा है कि मून के वॉल्यूम का 64 टाइम्स वॉल्यूम अर्थ का है, यानी इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि 64 मून्स मिलकर एक अर्थ के बराबर बनते हैं। अब अपना आंसर जो है लैंग्वेज फॉर्म में लिख देते हैं। Therefore volume of moon is one upon sixty four of volume of earth. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।